भाई और बैनों, एक दौर था जब देश में विकास की बात केवल बड़े शहरों तकी सिमित होती थी, वहाँ भी विकास का मतलब बस इतना ही होता था कि खास खास इलाकों में बड़े बड़े फ्लाइव वर्थ बन जाएं, सडके बन जाएं, मैट्रो बन जाएं, यानि गाओं कस्वों से दूर और हमारे घर के बाहर जो काम होता था, जिसका सामन्य मानवी से लेना देना नहीं था, उसे विकास माना गया, बीते बर्षों में देश ने इस सोच को बन ला है, आज देश दोनों दिशहों में काम करना, दो पट्री पर चलना चाहता है, देश को नए इंफास्ट्रक्टर की भी जरुरत है, इंफास्ट्रक्टर बर भी लाखो करोरों खर्च हो रहा है, उससे लोगों को रोजगार भ इवन की गुणवत्ता सुधारने के लिए, इस अब लिविंग के लिए नए मानदन भी स्थापित कर रहे हैं, गरीब के ससक्ति करनों को आज सरवोच्च प्रात्विक्ता दी जा रही हैं, जब दो करोड गरीब परिवारों को घर दिये जाते हैं, तो इसका मतलब होता है, कि वो अब सरदी, गर्मी, बारिश के डर से मुक्त होकर जी पाएगा, इतना ही नहीं, जब खुद का घर होता है न, तो आत्म सम्मान से उसका जीवन भर जाता है, नए संकल्पों से जुड़ जाता है, और उस संकल्पों को साकार करने के लिए, गरीब, परिवार समेच, ज जी जान से जुड़ जाता है, दिन रात महनत करता है, जब दस करोर परिवारों को साउच के लिए, गर से बाहर जाने की मजबूरी से मुक्ती मिलती है, तो इसका मतलब होता है, कि उसका जीवन स्तर बहतर हुआ है, वो पहले सोचता था, कि सुखी परिवारों के घर में ही होता है, सौचालाई उनी के घर में होता है, गरीब को तो बेचारे को अंधेरे का इंतजार करना पड़ता है, खुले में जाना पड़ता है, लेकिन जब गरीब को सौचालाई मिलता है, तो वो अमीर की बराबरी में अपने आपको देखता है, एक नया विश्वास पैदा ह होता है इसी तरह जब देश का गरीब जंदन खाते के जरिये बैंकिंग विवस्ता से जुड़ता है मोबाइल बैंकिंग गरीब के भी हाथ में होती है तो उसे ताकत मिलती है उसे नए आउसर मिलते हैं हमारे यहां कहा जाता है सामर्थ मुलं सुख मेव लोके अर्थात हमारे सामर्थ का आधार हमारे जीवन का सुख ही होता है जैसे हम सुख के पीछे भाग कर सुख हासिल नहीं कर सकते बलकि उसके लिए हमें निर्धारित काम करने होते हैं कुछ हासिल करना होता है बैसे ही ससक्ति करना भी स्वास्त, सिक्षा, सुविदा और गरीमा बढ़ने से होता है जब करोडों गरीबों को आईश्मान योजना से मुप्त इलाज मिलता है तो स्वास्त से उनका ससक्ति करना होता है जब कमजोर वर्गों के लिए आरक्षन की सुविदा सुनिचित की जाती है तो इन वर्गों का सिक्षा से ससक्ति करना होता है जब सड़के सहरों से गावों को भी जोडती हैं, जब गरीब परिवारों को मुप्त गैस कनेक्शन, मुप्त बिजनी कनेक्शन मिलता है, तो इस स्विधाएं उनका ससक्तिकान करती हैं जब एक भ्यक्ति को स्वास्त, सिख्षा और सुविधाएं मिलती हैं, तो अपनी उन्नती के बारे में देश की प्रगती के बारे में सोचता है इन सपनों को पूरा करने के लिए आज देश में मुद्रा योजना है, स्वनिधी योजना है, भारत में ऐसी अनेको योजना है, गरीब को सम्मान पूर्ण जीवन का मार्ग दे रही है, सम्मान से ससक्ति करन का माध्यम बन रही है.